अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आप लोगों को बताऊंगा Facebook dynamic creative ads क्या होता है, ठीक है। आप इसे किस तरह से यूज़ कर सकते हैं अपनी एडवर्टाइजिंग में। अगर आपने मेरी प्रीवियस वीडियो नहीं देखी जिसमें मैंने आपको सीबीओ और एबीओ के बारे में बताया था, ये भी स्ट्रेटजी होते हैं, ठीक है, और टेस्टिंग के लिए यूज़ होते हैं, लेकिन ये जो होते हैं मैनुअल के लिए होते हैं, ठीक है। आपने सब कुछ खुद मैनेज करना होता है, कुछ बजट भी खुद मैनेज करना होता है और एनालिसिस खुद भी करना होता है। लेकिन जो dynamic creative ऐड हो गए या और भी मेथड्स हैं फेसबुक में जो कि ऑटोमेशन के लिए यूज़ होते हैं, आपने सिर्फ आपने डिफरेंट वेरिएशन प्रोवाइड करने होते हैं फेसबुक को, ठीक है। फेसबुक अपना डाटा यूज़ करेगी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी के यूज़ करके उसका कम्बिनेशन बना के आपकी ऑडियंस के सामने प्रोवाइड करेगी और जो आपके लिए बेस्ट परफॉर्मिंग आपका क्रिएटिव होगा उसका आपको बता देगी कि ये आपका जो है बेस्ट परफॉर्म कर रहा है, तो आप उसको फर्दर यूज़ कर सकते हैं अपने स्केलिंग के लिए, अपने बिजनेस की ग्रोथ के लिए। तो dynamic creative भी इसी के लिए यूज़ होता है कि ये एक एड मैनेजर में टूल है, ठीक है। ऑटोमेटिकली ये जो है आपका ऐड जो बेस्ट कम्बिनेशन होता है वो आपके मशीन लर्निंग को यूज़ करके अपनी ऑडियंस तक पहुंचाता है और आपको बेस्ट परफॉर्मिंग क्रिएटिव निकाल के लेके आ देता है। तो ये ऑटोमेशन के लिए यूज़ होता है। इसमें आपने जो है फेसबुक को जस्ट फाइव या उससे मिनिमम आपने जो है हेडलाइंस प्रोवाइड करनी होती हैं। पांच हेडलाइंस प्रोवाइड कर दी आपने, पांच डिस्क्रिप्शन प्रोवाइड कर दी, हो सकता है कि आप दो कॉल टू एक्शन प्रोवाइड कर दें, ठीक है। तो ये आप पे डिपेंड है कि आप कितने कितने वेरिएशन नंबर्स में यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो फेसबुक जो है उनको यूज़ करके उनको यूज़ करके आपके जो आपने ऑडियंस प्रोवाइड की होगी फेसबुक को एड सेट लेवल पे जो आपने ऑडियंस सेलेक्ट की होगी उन तक वो कम्बिनेशन बना के सेंड करेगा, क्योंकि फेसबुक के पास आपकी ऑडियंस का डाटा है कि कौन से लोग जो है किस बिहेवियर के किस बिहेवियर के हैं, ठीक है, किस ऐड को देख के, किस कॉपी को देख के वो क्लिक करते हैं, ठीक है, और कॉल टू किस कॉल टू एक्शन में सबसे ज़्यादा क्लिक करते हैं। तो आपने जो है फेसबुक को वेरिएशन प्रोवाइड करने अपने एड्स कंपोनेंट के, तो फेसबुक जो है उसकी कम्बिनेशन बना के आपकी ऑडियंस के सामने लेके जाएगा और जो बेस्ट परफॉर्मिंग होगा वो आपको निकाल के लेके आएगा। ये जो है टेस्टिंग टूल नहीं है, मीन के ये एक टेस्ट प्रॉपर जो टेस्टिंग के लिए होता है वो यूज़ नहीं है। इसमें जस्ट आप जो है फेसबुक को कंपोनेंट्स जो होते हैं वो आप प्रोवाइड करते हैं, फेसबुक उसको उनका आपकी जो बेस्ट होता है आपके उस लोगों तक पहुंचाता है, तो आपको बेस्ट परफॉर्मिंग क्रिएटिव निकाल के लेके ला देता है। ये जो है राइट एड राइट पीपल तक पहुंचाता है, राइट प्लेस और राइट मोमेंट पे, मतलब ये इसका मकसद है। टेस्टिंग इसका मकसद नहीं है, इसका मकसद है कि इसने राइट एड राइट पीपल तक पहुंचाना है, राइट प्लेस पे पहुंचाना है। मीन के किस प्लेसमेंट पे लोग ज़्यादा इस पर अट्रैक्ट हो रहे हैं, न्यूज़ फीड पे हो रहे हैं या सर्च जो सर्च प्लेसमेंट है फेसबुक की उस पर ज़्यादा इस पर क्लिक आ रहे हैं, तो उसके अकॉर्डिंग जो है फेसबुक आपके एड्स को ऑप्टिमाइज़ करेगा आपके एड्स के कंपोनेंट्स के अकॉर्डिंग। ये टेस्टिंग नहीं होता, ठीक है। इसको फेसबुक जो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी को यूज़ करके इसको राइट एड राइट पीपल तक पहुंचाएगा।
तो इसका जो स्ट्रक्चर होता है इस कंपेन का, उसमें एक कंपेन होती है, ठीक है, कंपेन के अंदर एक एडसेट होता है, एक एडसेट के अंदर ऐड होता है, जिस तरह एक नॉर्मल कंपेन होती है, ठीक है। उसमें फिर मल्टीपल आप डिस्क्रिप्शन यूज़ करते हैं, टेक्स्ट यूज़ करते हैं, कॉल टू एक्शन यूज़ करते हैं, क्रिएटिव यूज़ करते हैं। इसका मैं आपको प्रैक्टिकल भी करके बताऊंगा, तो आपने एंड तक इस वीडियो को देखना है। तो ये आपको यूज़ कब करनी चाहिए? देखिए दोस्तों, जब आपके पास बजट हाई हो, ठीक है, और आपके पास टाइम ना हो, तो आप जो है ऑटोमेशन तब यूज़ करें, ठीक है। अदरवाइज़ आप मैनुअल यूज़ करें तो सब कुछ आपके हाथ में होता है, तो आप वो बेस्ट उससे टेस्टिंग कर सकते हैं। उसके बाद आप ब्रॉड टारगेटिंग करें, क्योंकि फेसबुक को नीच टारगेटिंग नहीं प्रोवाइड करनी, ठीक है। फेसबुक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी बहुत एडवांस है, ठीक है, वो खुद उन लोगों तक आपके ऐड पहुंचा देगी जो कि आपकी ऐड में इंटरेस्टेड होंगे, ठीक है, जो आपके जो आपने ऑडियंस प्रोवाइड की होगी। तो ब्रॉड ऑडियंस टारगेट आपने प्रोवाइड करनी है ताकि फेसबुक अपने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी यूज़ करके आपके लिए बेस्ट क्रिएटिव निकाल के लेके आए। ये नहीं कि आपने नीच टारगेटिंग सेलेक्ट कर लेनी है, ठीक है, तो उससे आपकी बेस्ट परफॉर्मिंग एड्स निकलना मुश्किल हो जाएगी, जिससे जो है आपकी कॉस्ट बढ़ जाएगी। उसके बाद जो है आपने जो एसेट्स प्रोवाइड करने हैं, मीन आपने जो पांच ऐड कॉपीज़ लिख के दे दिए फेसबुक को, ठीक है, तो उनमें कुछ ना कुछ मतलब कि ये ना हो कि एक किसी और टॉपिक पे लिखी हुई हो, एक किसी और टॉपिक पे लिखी हो, इमेज जो आप ऐड क्रिएटिव प्रोवाइड कर रहे हैं वो किसी और पे हो, मीन का इनका मैच होना, इनका मतलब कि एक इकट्ठा अपलोडेड जो आप करेंगे उनका कोई ना कोई एक सेंस बन रही हो, कोई एक मतलब कि आप जो ऐड कॉपीज लिखते हैं, जिस तरह एक ऐड आप सिंपल एक नॉर्मल ऐड बनाते हैं, उसी तरह की आपने उनको बना के देने पाँच, कोई सेंस बन रही हो, मतलब ये ना कोई सेंस ना बन रही हो, एक किसी और टॉपिक पे आपने ऐड कॉपी लिख के दे दी है, एक कोई किसी और पे, और आपका क्रिएटिव किसी और पे बना हुआ है, तो इस तरह आपने बिल्कुल भी नहीं करना। और जो आपने इसके रिज़ल्ट को देखते रहना, ठीक है, जो आपको बेस्ट परफॉर्मिंग दे रहा हो उसको आपने रखना, बाकी आपने इसको क्लोज़ भी कर सकते हैं या उसको आप एक्सक्लूड भी कर सकते हैं। वो किस तरह आप करेंगे आ, उसके लिए काफ़ी के पी के पी आईज़ हैं, मतलब आपने सी टी आर चेक करना है आपने, ठीक है, और आपने कॉस्ट देखनी है आपकी कॉस्ट सी पी ए क्या आ रही है आपकी, ठीक है, कॉस्ट पर एक्विजिशन। ये हो सकता है कि सी टी आर ज़्यादा हो लेकिन आपकी सेल ना निकल रही हो, तो आपने उसको बंद कर देना, ठीक है, तो आपने अपने गोल के अकॉर्डिंग इसको देखना है। तो ये चार अगर आप यूज़ करते हैं तो ये चार तरीके आपने लाजमी अपने मेथड अपने जो दिमाग में लाजमी रखने इसको यूज़ करने करते वक्त। अब जी मैं आपको प्रैक्टिकल करके बता देता हूँ कि आप डायनामिक क्रिएटिव ऐड किस तरह बना सकते हैं। तो आपने आना है सिंपल अपने ऐड मैनेजर में। जब आप ऐड मैनेजर में आएंगे तो जिस तरह आप सिंपल एक कंपेन बनाते हैं उसी तरह आपने एक कंपेन बना लेनी है। तो यहाँ पे मैं रिफ़्रेश कर लेता हूँ क्योंकि कुछ शो नहीं हो रहा मुझे यहाँ पे। आपने थोड़ा सा वेट कर लेना है, ठीक है, कि नेट का इश्यू होता है यहाँ पे ज़्यादातर ना। तो यहाँ पे अब आपके पास क्रिएट का ऑप्शन आएगा, ठीक है, आपने वहाँ पे क्लिक करना है, जिस तरह आप एक सिंपल कंपेन क्रिएट करते हैं। यहाँ पे आपने क्रिएट करना है, ठीक है, और जो आपने कंपेन सेलेक्ट करनी है, जो आपका गोल है, ठीक है, आपने वो कंपेन सेलेक्ट करनी है यहाँ से। फॉर एग्जांपल मैं कर लेता हूँ ट्रैफिक कर लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ मैंने क्लिक किया, नेट स्लो है, आपने थोड़ा सा वेट कर लेना है, कोई इशू नहीं है इसमें, ठीक है। और आपने कुछ सीखना है तो आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा क्योंकि नेट यहाँ काफ़ी स्लो हुआ हुआ है आज। तो ये आपके पास एक कंपेन बनेंगे, ठीक है। आपने एड सेट लेवल पे आना है अगर आपने dynamic creative ads बनाने हैं, ठीक है। तो एड सेट लेवल पे आने के बाद आपने इसका एक ऑप्शन होगा, उसको आपने ऑन कर देना है। हाँ, ये आगे, उसके बाद ये रहा ऑप्शन, ठीक है, dynamic creative, इसको ऑफ है ये, आपने इसको ऑन कर देना है। उसको आपने ऑन कर दिया है तो उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक करें, ये अगर आपने पढ़ना है तो आप पढ़ लेना। उसके बाद आपने आ जाना है ऐड पे, आपने ये सारे ही फिल करना है क्योंकि मैं स्किप कर रहा हूँ क्योंकि मैंने आपको पहले से बताया हुआ कि आपने क्या क्या करना है, ठीक है। तो जो मकसद मेरा वीडियो बनाने का, मैं सिर्फ वही आपको बता रहा हूँ इसमें, बाकी आपने डिटेल देखना है तो मैंने हर टॉपिक पे वीडियो बनाई हुई है, आप वो मेरी प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। एक कंपेन, कंपेन के अंदर एक एड सेट और एक एड सेट के अंदर एक ऐड, एक ऐड के अंदर जो हम यूज़ करेंगे वो मल्टीपल कंपोनेंट यूज़ करेंगे, ठीक है।
यहाँ आपने बता देना सिंगल इमेज या वीडियो, ठीक है। यहाँ से आपने सेलेक्ट कर लेना है जो आपने करना है, ठीक है। सेलेक्ट इमेज जितने आप यहाँ करना चाहें आप वो कर सकते हैं। लाइक अगर मैं यहाँ से इमेज सेलेक्ट करना चाहूँ तो आप एटलीस्ट पाँच यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। इमेज आप अपने यूज़ कर सकते हैं। तो मेरे पास सिर्फ ये एक इमेज है, ठीक है। तो ये हम यूज़ कर लेते हैं, किस तरह करना है। एक इमेज जो होगी आप पांच यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो आपके पास काफ़ी इमेजेस होंगी, वो आपने यहाँ से यूज़ कर लेना है और उसके बाद आपने कंटिन्यू कर देना है। यहाँ से यहाँ पे आपको लिखा हुआ आ जाएगा कितनी आपने इमेज सेलेक्ट की हैं। उसके बाद आप प्राइमरी टेक्स्ट करें, ठीक है। आप प्राइमरी टेक्स्ट मल्टीपल यूज़ कर सकते हैं जो आपको बेस्ट लगे, ठीक है। आपने जिससे हेल्प लेनी है, आप खुद अगर राइट कर सकते हैं तो आप खुद राइट कर दें, और आपने मतलब जितनी आपके से हो सके आपने उतनी दो तीन कर लेनी है, ठीक है। तो अब फेसबुक पता क्या करेगा, ये एक क्रिएटिव दो तीन क्रिएटिव हमने यूज़ कर लिया, मतलब इस तरह की हमने एक और इमेज सेलेक्ट कर ली है और दो हमने प्राइमरी टेक्स्ट सेलेक्ट कर लिए। अब फेसबुक इनको कंबाइन करके आपकी ऑडियंस तक पहुंचाएगा। और इनमें से जो बेस्ट परफॉर्मिंग वेल काम कर रहा होगा आपने वो चेक करना है, ठीक है। एनालिटिक्स में जाके उसको आपने रखना, बाकी आपने स्टॉप कर देना। इसी तरह आप हेडलाइन में मल्टीपल यूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल ये हो गया इस तरह, तो ये दूसरी हेडलाइन होगी, तीसरी हेडलाइन होगी, चौथी हेडलाइन होगी, पांचवी हेडलाइन होगी, ठीक है। तो इस तरह से मतलब आप पांच क्रिएटिव यूज़ कर सकते हैं, पांच प्राइमरी टेक्स्ट यूज़ कर सकते हैं, पांच हेडलाइन यूज़ कर सकते हैं, पांच डिस्क्रिप्शन यूज़ कर सकते हैं। तो फेसबुक जो है आपके इन कंपोनेंट्स को, ठीक है, यूज़ करके तो आपकी ऑडियंस तक पहुंचाएगा कलेक्शन करके, ठीक है। जो बेस्ट आपकी ऑडियंस को वो रीड करेगा, उनका डाटा, आपकी ऑडियंस का डाटा फेसबुक के पास अवेलेबल है। तो फेसबुक जो है जो बेस्ट परफॉर्मिंग ऐड बना के ना उनके सामने पेश करेगा, ठीक है। जो उनका फिर बिहेवियर जो फेसबुक को पता है उसके अकॉर्डिंग ऐड आपका ऑप्टिमाइज़ किया जाएगा फेसबुक की तरफ से, क्योंकि ऑटोमेशन में है ना ये, क्योंकि मैनुअल आपने कुछ भी नहीं करना, सब कुछ ऑटोमेशन में होगा ये। तो इस तरह से जो है आपने ये यहाँ से करके और यहाँ से आपने पब्लिश कर देना अगर आपने यहाँ से बना के। उसके बाद मैं आपको बता देता हूँ कि आपने जो है किस तरह से इसको एनालिसिस करना है। यहाँ से आपने जाना है ब्रेकडाउन में, और सॉरी क्योंकि मैंने क्योंकि मैंने dynamic creative ऐड यूज़ नहीं किया हुआ तो इस वजह से जो यहाँ पे नहीं आ रहा है, लेकिन मैं आपको दिखा देता हूँ कि आप किस तरह से करेंगे। ये रहा, जब आप कोई ऐड बनाते हैं dynamic creative ऐड तो आपका ब्रेकडाउन में इसका ऑप्शन आ जाता है, ठीक है। इस तरह जैसे ये दिया हुआ, आप ब्रेकडाउन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके पास एक सेक्शन बन जाएगा, उसमें आपको डिफरेंट मतलब दिए जाएंगे ऑप्शन कि आप जो है किसका रिजल्ट देखना है, जो आपने पांच इमेजेस सेलेक्ट किए हैं उसका देखना चाहते हैं, या आपने वेबसाइट यूआरएल जो टेस्ट किए हैं उसका क्या देखना चाहते हैं, या आप टेक्स्ट जो आपने मल्टीपल टेक्स्ट यूज़ किए हैं आप उनमें से देखना चाहते हैं कौन सा टेक्स्ट जो है बेस्ट मतलब परफॉर्म कर रहा था, या आप हेडलाइन देखना चाहते हैं, या आप डिस्क्रिप्शन या कॉल टू एक्शन देखना चाहते हैं, तो उस पर आपने क्लिक करके आपने देख लेना, ठीक है। तो या आपने देख लेना कि पी आईज़ कौन कौन से आपने चेक करना है, ठीक है। आपने क्लिक वाला देखना है या आपने सेल वाला देखना है या सी पी ए देखना है आपने, तो उसके अकॉर्डिंग जो आप एनालिसिस करना है। उसके बाद जो बेस्ट परफॉर्मिंग होगा उसको आपने रख लेना है, बाकी आपने स्टॉप कर देना है। ये था कि आप जो dynamic creative को किस तरह से एडवांस लेवल पे यूज़ कर सकते हैं और किस तरह से जो है उसको यूज़ करके अपनी टेस्टिंग कर सकते हैं। अगर आपको कोई बात समझ नहीं आई तो आप जो है मेरे से कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं और आप मेरा ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं।